आप सबको पताई होगा कि हम यहां पर सीरीज लेके आये continuous chapters और quality content IBPS AFO के लिए और आज है agriculture का सबसे important chapter आप देखी रहे होंगे हम start कर रहे हैं अग्रोनॉमी अब हम क्या करेंगे धीरे धीरे अग्रोनॉमी को parts में cover करने की कोशिश करेंगे क्योंकि chapter बहुत ही बड़ा है statistical है data वाला chapter है तो बहुत सारी factual चीज़े रहेंगी numbers रहेंगे data रहेगा तो यहां पर हताश नहीं हो जाना है और ना ही confidence अभी भी अपना कम करना है आप क्या कर सकते हो बस आपको मैंने पहले ही कहा आपको चैनल को करना है subscribe और ऐसे बड़िया बड़िया क्लासे हम आपके लिए लेके आएंगे अब important चीज़ेस में क्या है आपको like you have to remember this thing आपका concentration इस क्लास में बहुत जादा ज़रूर है ठीक है because this is one of the most important chapter सबसे important chapter है यह agriculture का ठीक है तो आप animal husbandry लो, fisheries लो, forestry लो, horticulture लो, plantation लो ठीक है और उसके साथ साथ जब हम बात करते हैं agronomy की तो यह सारे हमारे core chapters हो जाते है ठीक है तो हम mainly discuss करेंगे overall agronomy के principles ठीक है उसके साथ साथ हम यही discuss करेंगे यह भी discuss करेंगे कि meaning and scope क्या है तो हम शुरूवात करेंगे agriculture से ठीक हम discuss करेंगे कि agriculture होता क्या है क्योंकि agronomy एक agriculture की branch है हमें पहले agriculture को समझना होगा थोड़े से 2-3 dimensions फिर हम देखेंगे कि overall agriculture का development इंडिया मे milestones क्या है agriculture research institute फिर हम चलेंगे agronomy की तरफ जानेंगे कि agronomy का definition क्या है agronomy की history क्या है agronomy का relation क्या है crop growth और factors के साथ agronomy principles क्या है tillage क्या होता है यह सारी चीजे हम slowly slowly सारे यह जो important points है उनको cover करते चलेंगे हम शुरू करते है हमारा chapter by agriculture हम सब को पता होगा कि agri culture यह एक primary जो sector होता है उसमें से सबसे important occupational activity है लेकिन मैं इस point of view से थोड़ा differ करता हूँ जो भी economist है अर्तशास्तर जो जिनको कहते है ठीक है जो भी economist होते है उनको एक चीज यहाँ पर समझ नहीं होगी कि agriculture is not just occupational activity अगरी कल्चर अक्यूपेशनल activity नहीं है agriculture बलकि इससे ज़ादा एक कुछ economic as well as एक ऐसी occupational activity है जो की multiple sectors से connected है तो agriculture जस्ट एक economic occupation नहीं है जो आपको काम देता है रोजगार देता है यह agriculture नहीं है ऐसा में क्यू कह रहा हूँ समझने की कोशिश करो economy में कभी भी primary secondary and tertiary ऐसे तीन sectors होते है ठीक है अगर हम primary sectors की बात करे तो agriculture mining ठीक है ऐसी सारी चीज़े यह आपके primary sector में आते है secondary sector की बात करे तो industries आ जाते है manufacturing आ जाती है तर्शरी सेक्टर की बात करूं तो सेक्टर सर्विस सेक्टर आ जाता है अगर अब ध्यान दो तो बस एग्री कल्चर जो होता है उसमें यह वर्ड कल्चर है ना industries में है ना manufacturing में है ना ही सर्विस सेक्टर में ऐसा क्यों वाइग्री कल्चर is not just called as any crop related activity अग्री को कभी भी बस खेती बाड़ी ऐसा क्यों नहीं कहा जाता है ठीक है तो यहाँ पर कल्चर क्यों तो यह बात समझने के लिए आपको इस activity को समझना होगा तो आप अगर प्रिविएसली अगर दस हजार साल भी पुराने अगर 10,000 यहर्ज अगर हम पीछे चले जाए ठीक है दस अदर साल भी अगर हम पीछे चले जाते द्यूरिंग एंशियन टाइम्स मिडियोल टाइम्स मॉडरन टाइम्स आप देख सकते हो कि एगरी कल्चर किसी भी human civilization जो होता है उसका foundation होता है ऐसा में क्यों कह रहा हूँ इमेजिन करके देखो इंडस वैली civilization IBC सबसे पुरानी civilization यहां पर जो इंडस वैली civilization में हम देखते हैं पहले यहां पर खेती स्टार्ट हुई खेती के साथ साथ पशुपालन भी स्टार्ट हुआ अब खेती और पशुपालन जब हुआ अटोमेंटिकली उनके पास बहुत जादा प्रोडक्ट्स जो अग्रिकल्चल प्रोडक्स थे वह आए उससे फिर ट्रेड यानि की व्यापार स्टार्ट हुआ ट्रेड के बाद जब आप देखते हो तो economic prosperity होती है मतलब क्या economic profit होता है ट्रेड से जी आप जो आपके पास प् ठीक है तो overall यहाँ पर आप देख सकते हो कैसे agriculture से economic development and social development that is social economic development होती है किसी भी area में जब social economic development होती है उसके बाद फिर political development होती है तो political development मतलब establishment of kingdom civilization का establishment होना ठीक है उसके बाद ऐसी civilization में हर हमेशा जब एक अच्छा social एक community होती है जो कि एक proper social block में confined हो मतलब क्या एक suppose एक area है एक kingdom है ठीक है या फिर एक particular राश्टर है जिसको जिसकी quality भी अब develop हो चुकी है that is political development भी इसमें हो चुकी है अब इस political जो area में suppose कोई एक particular population है जो वहाँ के citizen है तो ऐसे area में जो कि एक civilized area है मतलब लोग वहाँ पर रहते है उनका एक political institution भी है तो ऐसे civilization में culture भी develop हो जाता है तो along with civilization cultural development भी होता है तो इस तरह से कभी भी एक total kingdom का या फिर एक total राष्टर का निर्मान होता है ठीक है लेकिन अगर हम उसके बीच देखे तो राष्टर के निर्मान के बीच कहा पर होते है अपकोर्स आपके agricultural activity में होते है और इसी लिए शायर अगर आप देखते हो तो agriculture is nothing but it is that particular first activity which leads to culturing of civilization establishment of civilization establishment of culture in an socio-economic society so try to understand it very carefully मैं क्या बताने की कुछ इच कर रहा हूं यह बुक्स में मिलेगा नहीं आपको ठीक है जब हम बात करते है और यह जो मैंने बताया आपको कि agriculture का culture क्यों कहा गया है of course यह Greek माय मतलब overall Greek जो philosophies है उसमें बताया जाता है कि actual agriculture को actually why do you in Latin in agriculture why it is split into agar that is soil and cultura that is cultivation तो term agriculture की बात करें तो दो Latin words से बनता है एक एगर मतलब मिट्टी, soil या फिर धरती and cultura या फिर cultus means cultivation तो इसका मतलब क्या है किसी भी मिट्टी से किसी भी धरती से अगर आप कुछ भी उगा रहे हो या फिर कुछ भी उपच कर रहे हो ओके तो कोई भी अगर आप crop consider करते हो यहां पर grow कर रहा है या फिर हम cultivate करने के कोशिश कर रहे है तो उसको हम agriculture कहेंगे agriculture क्या है एक applied science है जैसे हम बात करते है जब हम agriculture कोई भी activity consider करिए एक बीच बोने से लेखे जो भी आपका overall agricultural crop production हुआ है उसको market में जाकर बेचने तक जो भी steps उसमें होती है मिटी की मिटी का त consider करते हैं तो अब हमें समझ में आता है कि agriculture यह एक बस एक science नहीं है या फिर बस एक कोई भी extreme नहीं है knowledge की जो agriculture में यूज की जा सकती है यह applied science है applied science मतलब agriculture में chemistry यूज होता है biology यूज होता है ठीक है इसके साथ साथ इसमें climatology यूज होता है geomorphology यूज होता है geography यूज होता है तो इस तरह से ये एक applied science है मतलब क्या science के different different जो branches है वो उसमें मिल जूल कर यहाँ पर apply किये जाते है it encompasses all aspects of crop production इसका मतलब क्या है हम अपनी खेती में अलग अलग यहाँ पर crops grow कर रहे है या फिर produce कर रहे है जो कि include करते होटी कल्चर जैसे फल आपकी सबजी पेड फूल उसके बाद livestock रेरिंग पशू पालन करना उसके बा तो fisheries, forestry, livestock, horticulture यह सारी चीज़े आपके agriculture के अड़र आती है तो एक बर मैं आपको clear कर देता हूँ जब भी हम agriculture की बात करते है agriculture के यह सारे domain होते है एक होता है आपका agronomy ठीक है agronomy का मतलब यह होता है कि आप मिट्टी से कुछ भी cultivate कर रहे हो ठीक है जमीन से कुछ भी उबजाओ जो आपका overall crops रहेंगे या फिर आपकी जो खेती रहेगी वो यहाँ पर grow कर रहे हो खेती मतलब कोई भी crop कोई भी एक vegetative crop grow कर रहे हो अब इसके अलबा agronomy की अगर मैं बात करू तो agronomy क्या होता है जो आपका area होता है जो आपका खेत होता है खेत कैसा होता है एक एकड़ का हो सकता है दो एकड़ का हो सकता है दस एकड़ का हो सकता है उस अगर खेती में आप कोई भी crop को produce कर रहे हो या फिर manage कर रहे हो उसको वो हम agronomy कहेंगे तो agronomy यह जादा तर एक खेती के टुकडे से related है ठीक है तो यह हमारी agriculture की पहली ब्रांच हमारी agriculture की दूसरी ब्रांच होती है horticulture horticulture का मतलब यह है कि कोई भी hortus मतलब garden और culture मतलब cultivation garden इसलिए यह word horticulture में आ जाता है क्योंकि हम horticulture में कभी भी छोटे-छोटे plants जो होता है वो अपने terrace पर मतलब यहां पर horticulture में किसी भी crop को जमीनी के टुकडे पर ग्रो करने की जरूरत नहीं है आप इसको टेरिस में ग्रो कर सकते हो आप इसको अपनी gallery में ग्रो कर सकते हो आप इसको garden में ग्रो कर सकते हो आप छोटे से flower pot को भ अंदर नहीं आएगा वो horticulture के अंदर आएगा क्योंकि agronomy में जो भी crops होते है वो जमीन के टुकडे पे लगाए जाएंगे मतलब खेती जब हम बात करते वो होता है और horticulture जब हम बात करते वो होता है जो आप garden जो आप छोटे से area में area यहां पर important नहीं होता है आप घर के अंदर भी farming कर सकते हो terrace, garden, आपकी balcony, flower pot, nursery यहां पर जो भी plantation होता है पेडों का, फलों का, फूलों का यह इसको horticulture कहते है यह दो branches होगे इसके बाद हमारी main branch होती है livestock अब livestock का मतलब यह है कि कोई भी पशू अगर आप consider करते हो उसका पालन करना ठीक है अब यह livestock जो हमारा cultivation ह इसे कुछ crops होते है जिनको grow किया जाता है एक या फिर दो तीन सालों से भी जादा उनको plantation crops कहते हैं तो horticulture और plantation एक ही segment में गिरते हैं क्योंकि उनको ज़रूरी नहीं है कि आप किसी field में grow करिए ठीक है और last हमारा एक type है agronomy, horticulture, livestock, forestry and fisheries fisheries मत्से पालन ठीक है तो पशुपालन के साथ साथ मत्से पालन तो यह 5 types हो जाते है agriculture के अंदर इसमें से हम देखने वाले है हमारी main branch agronomy ठीक है agriculture जब हम बात करते है it is defined as art, science and business of producing crops and livestock for economic purpose जो भी खेती हम करते है जो भी पशुपालन करते है जो भी यह सारी activities करती है उसमें जो आपका किसान होता है वो हरमेशा यही सोचेगा कि मैं कैसे मेरी खेती ठीक से करू कैसे मेरी agricultural activities ठीक से करू और उनको बेचके अच्छा sum या फ क्या करने की कोशिश करूँगा अफकोर्स यूटिलाइज करने की कोशिश करूँगा और मैं फिर से खेती अच्छी तरीके से करूँगा अब यह simple philosophy होता है किसान का आप सपोज उसने 10 टन का चावल यहाँ पर अपनी खेती में बनाये वो 10 टन का जो भी चावल उसने बनाय है वो जब मार्केट में जाके बेचेगा तो जितने पैसे उसने बन लगाये है इस खेती में उससे जादा उसे मिलने चाहिए तब ही हम कहेंगे कि उसको क्या हुआ है profit हुआ है मतलब मुनाफा हुआ है ठीक है तो यह बात हम सबको समझनी होगी कि agriculture यह कोई ऐसे activity नहीं है कि आपने एक crop ले लिया आपके घर में आपने लगा दिया या फिर एक जमीन के टुकड़े पे लगा दिया और फिर आपको कोई परवा नहीं कि वो कितना ग्रो करता है नहीं agriculture is all about की yield कितनी है productivity कितनी है total output कितना है ताकि उसको market में कुछ value मिले agriculture को art science और business यह क्यों कहा जाता है क्यूंकि agriculture आर्ट इसलिए है क्यूंकि agriculture एक skilled activity है आप कल यह नहीं कह सकती कि agriculture कैसे भी half a thousand वे से आप करिए बतलब जैसे मन में आ रहा है वैसे अंदा धुन agriculture खेती आप नहीं कर सकते आप simple एक example लीजिए महाराष्टर में विधरबर रीजन एक है और वही 400-500 किलोमेटर दूर अहमद नगर पूने के साइड में एक जिला है मरटवड़ा और विधरबर रीजन में अगर आप देखते हो तो जो भी किसान वहाँ पर है वो वहाँ पर ऐसी economic और ऐसे agricultural system पर dependent हो गए कि चाहे वो जो मरजी कर ले वो हर हमेशा आक मूंद कर बस कपास की खिती करते इसी लिए ना तो वो ज़्यादा पैसे कमा पाते है और हर हमेशा आप देखोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जो सूसाइड्स होते है वो मरटवड़ा और विधरबर रीजन में होते हैं लेकिन 400-500 मीटर अगर दूर आओगे अमदनिगर में वहाँ पर आपको हिवरे बाजार नाम का एक छोटा सा गाव मिलता है वहाँ पर इस जो गाव है हिवरे बाजार उसको कहा जाता है करोड़ पतियों का गाव अब यहाँ पर क्या हिरे के जवारी वगरे नहीं ह कुए है राधर अगर आप देखते हो इस गाव में जो किसान है वो अच्छे अच्छे पेड़ फूल सबजिया ऐसे क्रॉप्स का कल्टिवेशन करते मतलब a mix of horticulture and agronomy तो इस तरह से आपको पता लगेगा कि एक जगह पर तो किसान यहाँ पर agriculture से परेशान है और दूसरी जगह पर agriculture से farmer खुश है जितना भी उसको प्रॉफिट आ रहा है उससे फरारी लेके घूम रहा है तो इससे हमें यह पता लगता है कि agriculture कोई ऐसी ही activity नहीं है जो आख मूंद कर हम कही पर भी करे it's a activity which is related to skill कि आपका इस activity में skill कितना है दूसरी चीज है science का मतलब यह चीज है है कि कुछ agriculture के principles है कुछ यहाँ पर आप देखोगे तो theories है कुछ methods है कुछ philosophies है कुछ practices है जो जिस प्रकार से scientifically आपको apply करना होगा for example एक पेड में कैसे pollination होता है एक पेड की morphology क्या है physiology क्या है overall उसमें photosynthesis reaction कैसे होता है खाना कैसे बनता है पेड में ठीक है यह सारी चीजे science स तो इसका मतलब क्या है skill के साथ साथ scientific temperament approach भी होना चाहिए दूसरी चीज बिजनेस अब जहां पर आप crop production करके market में आके उससे बेच रहे हो ठीक है मैं 50 kg चावल लाया हूं मैं आपसे बेचना चाहता हूं मैं 20 kg गेहू लाया हूं market में बेचना चाहता हूं आप चाहे फिर वो आड़तियों को बेचे FCI में बेचे बेच कर आपको पैसे मिल रहे है इसका मतलब यह है कि यह commercial activity है commercial activity ऐसे अक्टिविटी होती है जिसमें आपको पैसा मिलता है it's a transaction business transaction तो इस तरह से हमें पता लगता है कि agriculture एक आर्ट है science है और business भी है scope की अगर बात करू यहाँ पर भ बता होना चाहिए ठीक है दूसरी चीज़ है यह एक ऐसा सेक्टर है जो 58% मतलब अल्मूस्ट साथ प्रतिशत यहाँ पर लोग जितने भी इस देश में वर्क फॉर्स है वर्क फॉर्स इंसेंज जो काम कर रहे है उनको यहाँ पर occupation प्रोवाइड करता है मतलब यहाँ पर employment agriculture से ऐल्मूस्ट 110% आती है agriculture अकाउंट के अगर बात करें तो 15 percent total export earning यहाँ पर कहां से आती है agriculture से आती है इसके अलावा अगर मैं बात करू तो इंडिया में agriculture का फ्यूंड food security के point of view से या फिर food security को ले के भी बहुत ज़्यादा importance है क्योंकि इंडिया एक तो है highly populated country दूसरी चीज़ है इंडिया में अगर हम देखे तो consumption सबसे ज़्यादा होता है consumption in the sense demand बहुत ज़्यादा होती है बहुत सारी चीज़ों की तो इस वज़से high population high consumption यह आप बस agricultural आपके agricultural activity के उपर depend करता है फिर चाहे आप suppose आप depend कर रहे हो किसी juice के उपर आप depend कर रहे हो for example cardboard के उपर आप depend कर रहे हो किसी भी electronic चीज़ के उपर तो आपको पता लग जाएगा इन सारी चीज़ों को अगर आप बना रहे हो as a final product as a final service और आपको यह दी जा रही है तो उसमें भी कही न कही agriculture का footprint होता है कैसे मैं आपको बताता हूँ imagine करिए कि for example आपको आप एक electronic computer laptop खरीद रहे तो laptop खरीदने के लिए जो आपका cardboard उसके साथ आहेगा आएगा राइट तो वो जो cardboard होगा वो कहां से बनाया होगा अफकोर्स फ्रॉम यॉर और और अर्गेनिक ट्रीज होगी ठीक है similarly simple से एक बात eraser rubber ले लो rubber कहा से आता है rubber के प्लाट से pencil का आती है wood pencils आपके wooden stencil से आप वुडन ट्रीज से आएगा ठीक है तो इस तरह से आपको पता लगेगा कि agriculture का importance आपके consumption में बहुत ज्यादा important है दूसरी चीज़ है allied sector जैसे कि horticulture अनिमलस बंडरी डेरी fishery इनका भी economic condition health और nutrition जो हमारे population है उनमें इन activities का या फिर इन sectors का बहुत जादा यहाँ पर contribution है इसके अलावा अगर मैं बात करू रूरल एरियास की जब हम बात करते हैं तो जितने भी low priced और middle price consumer goods है इन सारे जो products है उनका जो source होता है वो अफ्कॉर्स agriculture से ही आता है ठीक है देन इसके साथ साथ अगर हम आज की बात करें आज की बात in the sense पहले जब हम agriculture करते थे तब climate scenario इतना important नहीं था लेकिन आज जब हम बात करते हैं तब climate बहुत important हो चुक है इसलिए जब हम climate की बात कर रहें तो agriculture भी बहुत ज़्यादा important है क्योंकि agricultural activity को आज एक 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 लोजिकल एक्टिविटी ही consider किया जाता है therefore to maintain ecological balance बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम एक sustainable और balanced agricultural activity करें ठीक है अगर अगर हम ये भी देखे कि agriculture in total अगर हम changes देखे तो overall agriculture में climate के according बहुत सारे dynamic changes होते हैं तो वही consider करके ठीक हमारी ये responsibility है कि हम agriculture को इस तरह से करें कि हमारी economy को भी benefit हो हमारी society को भी benefit हो हमारे producer को भी benefit हो और हमारे customer को भी benefit हो ठीक है तो इस तरह से agriculture का importance है अगर agriculture development की अगर हम बात करें तो दो-तीन चीज़े जस्ट इस total paragraph में important है पहला तो ये है agriculture एक important key sector है ठीक है दूसरी चीज़ ये living provide करता है for more than 58% leaving मतलब क्या पैसे कमाने का जरिया 58% आपको मिलता है agriculture से अगर हम बात करें agricultural sector का 57% जो जमीन है वो agriculture इंडिया में 57% जो जमीन है वो agriculture के लिए यूज की जाती है मतलब crop cultivation के लिए और अगर हम इसको global share के साथ compare करें तो ये 12% है इसका मतलब क्या है इंडिया में major जो जमीन है वो agriculture को dedicate की गई है और ये सबसे जादा का हमारा major advantage है दूसरी चीज हमारे इंडिया की 57% agriculture जमीन जो है वो agriculture के लिए यूज की जाती है लेकिन शौकिंग बात ये है कि इस में से जो अगर हम जो जमीन 57% हमारे पास है उसका अगर हम land to human ratio लेते है land to human ratio मतलब क्या एक मिनिट अगर हम land to human ratio लेते land to human ratio मतलब क्या तो land to human ratio मतलब कितनी जमीन है आपके पास कितनी जमीन है आपके पास और एक हर एक इनसान के पास कितनी कितनी जमीन है तो यह जब आप निकालते हो तो land तो human ratio इंडिया का कितना आता है 0.31 hectares जो की है world average के आदा तो world average है 0.6 hectare और इंडिया का है 0.31 hectare अब इससे एक बहुत important बात हमें पता लगती है पता यह लगती है कि इंडिया में जो 100% land है उसमें से 57% हम agriculture के लिए यूज़ करते लेकिन यह जो 57% जो land है उसमें से हर एक इंसान के पास बस 0.31 hectares of land है अब यह ऐसी situation क्यों आई है यह आई है fragmentation of land की वज़े से और fragmentation का मतलब क्या है जमीन का बटवारा अब आप बोलोगे कि सर कहा पर जमीन का बटवारा होता है तो जमीन का बटवारा ज़रूरी नहीं है कि एक जनरेशन में हो यह होता है एक जनरेशन से लेके दूसरे जनरेशन में तो आप देख सकते हो कि सपोज आपके दादा जी के पास 20 हेक्टेर जमीन थी ये 20 हेक्टेर जमीन डिवाइड हुई आपके पापा और आपके अंकल आपके जो जो भी चाचा या जो भी मामा थे उनके साथ ये डिवाइड हुई ठीक है तो 20 हेक्टेर खेती डिवाइड और आपके जो अंकल थे उनके पास 10 चली गई ठीक है अब आपके सपोज डैड के है दो बेटे ठीक है तो ये 10 हेक्टेर दो बार और डिवाइड होगी तो आपके पास 5 हेक्टेर आपके भाई के पास 5 हेक्टेर तो अभी इस सिचुएशन को देखो कि लैंड फ्रेग्मेंट दो नीचे नीचे चली जाती है इस वजह से प्रोब्लेम क्या हो रहा है from one generation to other एक generation के पाद दूसरी, दूसरी के पाद तीसरी, तीसरी के पाद चौती जमीन बाटते हुए नीचे नीचे चली जाती है इस वज़े से problem क्या हो रहा है इस वज़े से problem यह हो रहा है कि जमीन का टुकड़ा जो हर एक के पास है वो कम available है और जब अगर किसी भी एक इंसान के पास कम जमीन का टुकड़ा वे ले बले तो वहाँ पर agriculture करना थोड़ा सा यहाँ पर difficult होगा दूसरी चेज़ सबसे ज़ादा यह important है कि इंडिया में अगर हम बात करें तो बहुत ज़ादा diversity है तो इंडिया में बहुत ज़ादा ऐसे crops है जो की different origins के ठीक है 166 crop species है 320 wild relatives of crops इंडिया में originate हुए है अगर हम बात करें तो diversification बहुत ही ज़ादा है वो भी flora का भी और fauna का भी मतलब animals भी livestock भी और agricultural crops भी इसमें बहुत ज़ादा variation है अगर हम research की बात करें तो overall जब हम agricultural research के point of view से देखते है तो यहाँ पर एक बात हमें पता होनी चाहिए कि इंडिया में research point of view से क्या-क्या important चीज़े हुए तो एक यह है कि imperial council of agricultural research यह 1929 में establish हुआ था ठीक है फिर 1970s में department of agricultural research and education यह एक department बनाया गया ministry of agriculture के under इसके बाद में अगर आप देखते हो royal commission on agriculture ICR के 113 institutes 74 agricultural institute ठीक है इंडिया की जो पहली जीवी पंत उनिवर्सिटी है जो पंत नगर में है वो established हुई 4 deemed to be universities 3 central universities 731 कृषी विग्यान के इंदर 1974 में पहला कृषी विग्यान के इंदर डेवलप्ट हुआ National Agricultural Research and Education System यह डेवलप हुआ नरेस यह सारे जो आपकी research developments इंडिया में हुई मैंने short में बता दिया आपको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं ठीक है इसके बाद अगर हम बात करें ठीक है तो landmark achievements इंडिया में क्या क्या हुई है तो पहली चीज तो यह है कि 70-75 सालों में 1950s में जो million tons 135 million tons जो आपका total food grain non-food grain in total food grain production था वो ता 135 million tons और आज वो है 1300 million tons ठीक है अगर हम revolutions की बात करें जहाँ पर quantity quality of total produce two-fold, three-fold increase हुआ है तो पहला है आपका green revolution जो की crop से related था father थे MS स्वामी नातन फिर है आपका white revolution या फिर operation flood father है वर्गिज कूरियन related product है milk फिर है blue revolution blue revolution है marine product से related fishes से related oil revolution है yellow revolution related है oil से golden revolution related है horticultural crop से और honey से silver revolution related है eggs से और इसके साथी साथ eggs के साथ साथ egg product से फिर brown revolution related है coffee से gray revolution related है wool से और साथी साथ में fertilizer से red revolution related है meat से और onion से तो इस तरह से अलग अलग agricultural revolution है अब इन जो agricultural revolution की बात हम कर रहे है यहाँ पर बहुत ज़ादा important है कि आप इनको depth में पढ़िए थोड़ा सा internet पे जाके भी research कर सकते हो आपको इनके बार में दो तीन चीजे मालूम होनी चाहिए जैसे की green revolution था 1967 to 2003 तक operation flood की जब मैं बात करता हूँ शुरू हुआ है 1991 से लेके 2002 तक तो इस तरह से आपको सारे revolutions के timings पता होनी चाहिए period पता होना चाहिए brief आपको पता होना चाहिए father of each revolution क्या है और revolution का color क्या है और product क्या है culture after independence मतलब 1947 में independent होनी के बाद इंडिया में ऐसी क्या-क्या important चीज़े हुई है तो 1947 में सबसे important चीज़ हुई थी grow more food campaign यह क्यों हुआ था क्योंकि 1943 में इंडिया में बेंगाल में famine हुई थी जहाँ पर खाने के लाले पड़े थे बिल्कुल खाना अवेलेबल नहीं था तो हमारा main objective यह था कि हम हमारे total food grain production का surplus कर आए कि हमारे पास खाना अवेलेबल हो ज़ादा यहाँ पर famine और drought की problem solve करने के लिए 1948 की अगर हम बात करते है तो यहाँ पर first multi-purpose river valley project जो की है आपका दामोदर वैली प्रोजेक्ट यह यहाँ पर जहरकर्ण में शुरू हुआ इसके बाद agriculture extension जो की है knowledge spread करना agriculture का इटावा पाइलेट प्रोजेक्ट और नीलोखेरी प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ 1948 में उसके बाद सबसे important चीज़ अगर हम बात करे तो यह है community development program जो start हुआ 1952 में ठीक है यह था आपकी overall rural planning और rural development जो के agricultural और rural sector से related था national extension service again related to agriculture extension फिर हम बात करते overall yes world's first all rust resistant wheat NP809 यह release किया गया था 1954 में अब बहुत सारी ऐसी छोटी चीज़े भी होंगी जो आपको आप बस read कर सकते हो मैं बस आपको यह नहीं करूँगा कि मैं सारी चीज़े यहाँ पर पढ़ू आप भी बोरो जाओगे इसलिए मैं बस important जो जो चीज़े वो आप से clear कर वा रहा हूँ ठीक है फिर हम चलते है discussion भवानी सागर डाम जो तन्मिन लाडू में develop हुआ था 1955 में इसके बाद अगर हम देखते है आल इंडिया coordinated research जो की मक्के पे हुई थी मेच पे 1957 में ठीक है first marine census that is marine fisheries census हुआ था 1957 में ठीक है उसके बाद DIM University यह status दिया गया था एक research institution important इंडिया का Indian agricultural research institution को ठीक है उसके बाद National Agricultural Co-operative Marketing Marketing Federation 1958 में establishment हुआ था उसके बाद अगर हम बात करें तो yes first agricultural university on land grant pattern that is GB Pant University यहाँ पर establish हुई थी कब हुई थी है 1960s में GB Pant ठीक है कब हुई थी है 1960s में फिर 64 to 70 तक क्या-क्या हुआ तो पहला तो यह है Commission on Agricultural Cost and Prices और Food Corporation of India यह establish हुआ था 1965 में उसके बाद यह जो हम minimum support price की बात करते हैं यह system start की गई थी पहला crop जो MSP के साथ जिसने शुरू किया था वो था भीट ठीक है 1966 में उसके बाद 1966 में कभी भी आप देखते हो तो green revolution का foundation ले किया गया था पहला जो program था जिससे green revolution स्टार्ट किया गया वो था high yielding variety program ठीक है इससे initiate किया गया था आपके green revolution को उसके बाद नागर जुना सागर डैम established किया था इंडिया का पहला masonry डैम ठीक है फिर अगर हम और बात करते और important चीज़े जो इसी साल में अगर हम देखे तो 1969 में जो भी 14 important private banks थी उनका nationalization किया गया था ठीक है राष्टर यह करन किया गया था इस banks का ठीक है फिर 1971 to 79 यहाँ पर क्या हुआ था यह 1973 में जो मैंने पहले बता है था एक department का creation किया गया था agricultural ministry के नीचे जो देखेगा बस agricultural research नाम था department का department of agricultural research education जो है dare department 1974 में क्रिशी विज्ञान केंदरा pondicherry में establish हुआ था एक agriculture and agriculture extension and skilling related भी एक system develop की गई थी जो थी training and visit to the field जो 1974 में की गई थी agricultural research service और agricultural scientist recruitment board यह यहाँ पर establish किया गया था 1975 में ठीक है उसके बाद थोड़ी और छोटी चीज़े है lab to land program शुरू हुआ था 1979 में और उसके साथ साथ ही national agricultural research project भी start हुआ था तो यह important चीज़े है जो हमें remember करने है 1977 तब 1981 से लेके 1995 में देखो क्या होता है पहला तो यह चीज़े है आपका नाबाड establishment कब हुआ है 1982 में ठीक है 1984 में आपका और एक important institution जो कि है national horticultural board अब आप सब लोग यह बोलोगे कि sir how do you remember this all things आप कैसे इतना रटा मार रहे हो तो रटे की कोई बात नहीं है simple सी बात है समझ लो कि कैसे करना होता है किसी भी इंसान को कुछ भी पढ़ने के लिए एक first read होता है फिर होता है आपका second read और फिर होता है आपका third read आपका first read जो होता है यह आप जैसे comics पढ़ते हो ना वैसे आपको comics या फिर आप कहानी की जब कभी भी कहानी आप पढ़ते रहोगे राइट कहानी की किताब तो कभी भी कहानी जब आप पढ़ते हो इन कहानियों को पढ़ते हो, कैसे आप randomly पढ़ते हो, वैसे आपको first reading करने है, जो आपकी second reading कभी भी किसी किताब की होती है, वो आपको detailed करनी होती है, वो आपको कैसे करनी होती है, detailed करनी होती है, और जो आपकी तीसरी reading आप करते हो, वो आपको कभी भी revised reading करनी होती है, revised मतलब आपको मालूम होना चाहिए कि किस लाइन के बाद क्या आने वाला है अगर किसी भी किताब की अगर आप किसी भी डेटा की तीन बार रिडिंग करते हो तो हमेशा वो आपको याद रहेगा ठीक है तो फिर इंटिग्रेटर पेस्ट मैनेजमेंट नैशनल पॉलिसी एक्सेप्ट की गई थी 1985 में थोड़ा सा इंपोर्टन है यह ठीक है उसके बाद नैशनल अकडेमी ऑफ अग्रिकल्चरल साइन्सिस 1990 में यहाँ पर डेवलप किया गया था और 1995 में आप देखते हो इंस्टिशन एग विलेज लिंकेज प्रोग्रेम आई वी एल्पी यह यहाँ पर इनिशेट किया गया था उसके बाद एक और एक चीज है जो 1999 में ही हुई है वो है अग्रो इकोलोजिकल सब रिजन नापिंग ऑफ एंडिया ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें तो अफकोर्स नैशनल अग्रिकल्चरल इनोवेशन प्रोजेक्ट 2006 में और 2005 में ही 5 में यहाँ पर प्रोजेक्ट ज क्लाइमेट रिजिलियंट एग्रिकल्चर है वो इनिशेट किया गया था 2011 में ठीक है हाँ दोजार येस दोजार ग्यारा में ठीक है फिर हंडेड क्लाइमेट रिजिलियंट विलेज इस्टैबलिश्ट 2012 में ठीक है उसके बाद अगर हम देखे मेरा गाव मेरा गवरव प्रोग्रेम कब था ये 2015 में एक इंपोर्टन्ट एग्रिकल्चरल स्कीम है जो की है कि यूट्स को बस एग्रिकल्चर में रखना है उनक को स्किल ट्रेनिंग देनी है ताकि वह एग्रिकल्चर अक्टिविट्टी को छोड़े ना तो उस प्रोजेक्ट का नाम था आर्य प्रोग्राम जो शुरूआ था 2015 में ठीक है फिर 2016 से लेके 2020 अगर हम देखें इंपोर्टन एस्पेक्ट से इनाम यहाँ पर लॉंच किया गय ताकि lecun की जो एग्रिकल्चरल मार्केट से वहाँ पर एक्स्पोड आडिशन ना हो वह इजिली विदाओ टेनी बॉर्डर सवा अन्लाइन प्ल attitudes पर अपना एग्र्रिकल्चर प्रोडूस सैल कर सके अग्रिकल्चरल नैश्न एग्रिकल्चरल हायरईि्ट केशन प्रोज ये एक special ministry बनाई गई थी agriculture से बाहर निकाल कर 2019 में भूमी जीव पर्टल डेवलप हुआ था 2020 में तो इस तरह से ये important aspects है 2021, 22 और 23 में क्या हुआ था एक बार जान लो एक तो यह है कि 2022 में हमारे total agricultural products जो थे वो एक new milestone उनने cross किया USD that is United States dollar 50 billion यहाँ पर हमने cross किया ठीक है agricultural investment portal का setup किया गया national mission on edible oils and oil palm यह launch किया गया तो 2022 में और food and agriculture organization में millets जो थे उनके लिए international years of millets डिक्लेर किया 2030 में इस तरह से यह सारे milestones है चाहिए तो आप पढ़ सकते हो content आपको of course courses में बिल जाएगा आपको जाना है all you board agri coaching channel पर वहाँ पर courses की link दी गई है all you board portal पर जाईए वहाँ पर agriculture domain में जाईए वहाँ पर हमारा AFO batch it's going on ठीक है अब बात करते है agronomy के बारे में and let's try to just understand कि agronomy का meaning क्या होता है short में आपको पता ही लग गया होगा कि agronomy यह जो word होता है वो आया है Greek word से agros का meaning होता है field तो agronomy में एक चीज़ बहुत important है जो मैंने आप सबको बताई field मतलब खेती खेती मतलब बस crops नहीं मतलब जमीन का टुकड़ा भी यहाँ पर बहुत जादा important है मतलब किसी भी एक जमीन के टुकड़े के ओपर जब आप खेती करते हो तो वो जमीन का टुकड़ा normal टुकड़ा नहीं है वो खेती करने वाली जमीन है तो उसके उपर जब आप कोई भी crops का या फिर जो भी खेती manage करते हो या फिर produce करते हो इन सारी चीजों को क्या कहा जाता है agronomy कहा जाता है so what is agronomy agronomy is combination of two words एक है field मतलब इस field मतलब इस खेती के उपर आप कोई भी crops grow कर सकते हो और ये field को ये field को या फिर इस field मर इस field पर crops का production कर रहे हो और productions के साथ-साथ management भी कर रहे हो उन crops की so what is agronomy अगर मैं English definition बता हो तो कि किसी भी field में आप crop production कर रहे हो crop management कर रहे हो और हिंदी में अगर मैं बता हो तो किसी भी खेती में कोई भी पेड़ फल फूल या फिर crops या फिर खेती का production करना और उसका management करना इसको हम agronomy कहेंगे ठीक है जब agronomy की बात होती है तो एक चीज़ याद रखना ये जो आपका खेती का टुकड़ा है इस खेती के टुकड़े के ऊपर आप उस crop की management का मतलब क्या है manage मतलब क्या होता है एक किसी भी खेत में किसी भी एक आपकी जो crop होता है उसके बीच को बोने से लेके बीच के बोने के बाद उसको irrigation मतलब पानी provide करना manure fertilizer provide करना उसका जर्मिनेशन होना सेलिंग से सैपलिंग वो जो छोटा सा crop है वो बड़ा हो जाना फिर उसके physical growth होना maturity physical maturity और maybe reproductive maturity stage reach करना उस पर full आ जाना फूल से फिर फिर से उससे बीच आएंगे बीच के उपर फिर उसको fruit आएंगे ठीक है तो यह सारे जो stages होते है crop growth के उसमें जितनी भी activities involved है activities in the sense चाहे फिर fertilizer supply हो चाहे फिल insect के related pest management हो चाहे फिर nutrient management हो यह सारी चीज़े involved होती है आपके agronomy में तो अगर मैं agronomy की आप सबसे बात करू तो agronomy मैं आपको बताता हूँ क्या चीज होती है agronomy is a combination of all these things first it is related to crop production crop production का मतलब क्या है crop production मतलब बीच बोने से लेके जो आपका total crop है उसको काट कर market में बेच रहे हो इसके बीच में जितनी भी activities आती है वो सब आपका crop production crop production में इसमें आपकी बहुत सारी चीज़े आ जाएंगी sowing से लेके irrigation से लेके बहुत सारी चीज़े ठीक है crop production के बाद आती है आपकी इडैफोलोजी इडैफोलोजी मतलब क्या आपके जमीन पर आप क्या क्या कर रहे हो उस particular crop या फिर उस particular खेत के लिए तो इडैफोलोजी में आ जाएगा tillage इडैफोलोजी में आ जाएगा flowing इडैफोलोजी में आ जाएगा fertilizer addition एक्सेटर इडैफोलोजी के बाद होता है irrigation ठीक है irrigation उसके बाद है crop growth and health और यह crop growth and health कैसे होती है integrated pest management integrated nutrient management ठीक है पोस्ट हार्वेस्टिंग प्लस पोस्ट हार्वेस्टिंग systems and mechanisms पोस्ट हार्वेस्टिंग मतलब जो भी आपने crop का production किया है उसको काटने के बाद उसको आप स्टोर करके रखते हो या फिर अगर shelf life camp है तो जाकर market में बेचते हो ठीक है यह पोस्ट हार्वेस्ट हो गया पोस्ट हार्वेस्ट के बाद है forward backward linkages forward backward linkages forward backward linkages मतलब क्या गेहू चाहे direct market में बेचो या फिर बेचो आप आशिरुवाद आटा को direct बेचोगे तो गेहू कोई ले लेगा और उन गेहूं को पीस कर उसका आटा बनाएगा और अशिरुवाद आटा अगर आप किसी को भी बेचते हो तो कोई भी direct आटा लेके उसके चपाती बनाएगा या फिर अशिरुवाद आटा फिर आगे बेकरी को बेच सकता है जिससे फिर केक बन सकता है ठीक है या फिर जिससे bread बन सकता है जो कि finalized product है तो यह आपके forward backward linkages होगे और forward backward linkages के बाद last stage होती है profit commerce ठीक है यह सारे steps है agronomy के यह लिख के रखना ताकि आपको एक clarity हो agronomy में क्या-क्या चीज़े होती है ठीक है अब it is important to understand कि properties of soil soil कैसे किसी भी plant growth के साथ कैसे interact करता है soil क्यूँ soil को foundation कहा जाता है जिसके उपर कोई भी crop grow कर सकता है it is well said in agriculture agriculture में एक बात कही जाती है कि अगर आपको एक अच्छी खेती करनी है तो जमीन अच्छी करो खेती के पीछे मत जाओ आप जमीन अच्छी करो automatically खेती अच्छी आईगी so this is what you should be knowing about then how and when to apply these nutrients जमीन के अंदर कुछ nutrients होते है crop को कुछ nutrients चाहिए तो यह कैसे apply करे crop कैसे grow करता है develop करता है कैसे अलग-अलग अगर climate हो तो अलग-अलग environment अलग-अलग crops के stages के उपर climate और environment affect करता है for example अगर गेहू की बात करे तो बीच बोने के टाइम पे उसको बहुत कम temperatures का requirement होता है growth जो होती है गेहू में उसमें अगर हम देखे तो बहुत अच्छी growth गेहू में होती है तब जब उसके growth cycle या फिर उसकी जो reproductive stage होती है वहाँ पर अच्छा खासा temperature होता है और जब हम harvesting stage की बात करते है तो थोड़ा या फिर medium temperature required होता है गेहू को तो अलग-अलग climate अलग-अलग environmental factors का अलग-अलग crop stages के उपर effect क्या होता है वो भी पता होना चाहिए कैसे हम insect attack paste attack को control कर सकते है हमारे crops के better development के लिए ठीक है दूसरी चीज कैसे आप एक से जादा crops का specialization कर सकते हो और लास्टली agronomy के father कौन है जो की है पीत्रो दे chrysanzy तो यह सारी चीज़े आपको याद रखनी पडेंगी जो की है agronomy से related अब एक बार definition देखते है तीन और हम यह particular lecture end कर देंगे agronomy होतिया क्या है it is agricultural science which deals with principles and practices of crop production and field management इसका मतलब क्या है agriculture अगर हम देखे वो deal करता है principles से और practice crop production से related field management से related ठीक है तो principle simple सी बात है अगर आपको crop production करना है अगर आपको crop management करना है तो आपको एक चीद समझनी होगी कि आपको अच्छे principles अप्लाई करने होंगे अच्छी practices apply करने होंगी अच्छे methods apply करने होंगे जब तक आप यह चीज़े नहीं करते हो तो क्या ही point है आप कुछ करी नहीं सकते है आप अच्छा production अच्छा management नहीं कर सकते एगनोमी इस ब्रांच ऑफ एग्रिकल्चरल science जो कि deal करता है principle practices of soil water and crop management तो वही चीज है कि crop crop का production करना है management करना है तो of course crop कभी भी तीर बेसिक चीजों से आप ग्रो कर सकते हो एक है पानी एक है आपको आपकी soil so water that is irrigation soil जो कि है मिट्टी और तीसरी चीज होती है अपकोर्स आपकी air ठीक है तो यह बेसिक चीजे naturally होती है जो crop को required होती है इसके अलावा of course तो इसी से आपका total base बनता है कि कैसे आप crop को grow कर सकते हो तीसरी definition it is branch of agricultural science which deals with methods which provide favorable environment to the crop for higher productivity ठीक है तो यही सारी चीजे है जो हम इस particular chapter में सीखते है overall definition आपको दो ही words जानने है एक है field so एक है field आपकी खेती और दूसरा है crop production and management in that particular field और वो आप कैसे करोगे अच्छे principles practices और methods अपलाई करके तो यह है basically आपका agronomy हम यहाँ पर end करते हैं और next part में हम discuss करेंगे history basic principles classification यह सारी चीज़े agronomy से related thank you very much see you next time सब्जस्दट लुप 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 झाल झाल